सुल्टानपुर में आज सहर के कश्बा इस्थित संग कार्याले का लोकारपन हो गया का नाम प्रोफेसर राजिदर सिंग रज्जु भाईया सदन रखा गया है लोकारपन करने पहुंचे राष्टी स्वयम स्वयोग संग के नीवर्तमान सह कारवाह सुरेश जोजी यानि भायाजी जोजी ने कहा कि संग मुस्लिम वा इसाई का विरोध नहीं करता है संग हिंदूों के बीच फैली कुरितियों गुराईयों को दूर करने का कारे कर रहा है उन्होंने कहा कि गलत धारणाओं को हमें समाप्त करना होगा हम भारत के लोग है सभी हिंदू एक हैं उचाहें किसी जातिके हो संग हिंदूों की बीच भेदबाव अच्छू अच्छूत को मिटाने का कारे कर रहा है उन्होंने कहा कर्मकान से ज्यादा आचरन पर ध्यान देना होगा समाजिक जागरण आवस्यक है भायाजी जोसी ने आगे कहा कि विवाजन के बाद बाग के 25 साल के भीतर दो टुकड़े हो गए अभी कितने होंगे पता नहीं एक समय दो तिहाई हिस्से पर मुगलों का राज रहा अंगरीजों के हम गुलाम रहे हिंदू साक्षी रहा हिंदू हारे हिंदू के ही कारण हिंदू में ही जैचंद भी रहे जह पराजे का साक्षि भी हिंदू कारण भी हिंदू ही है, हिंदू ब्रांतियों में जीता है, हमें उसे जागरित करना है, इतना बढ़ा समाज टुकड़ों में बढ़ गया उन्होंने आगे कहा कि महिलाओं पर हो रहे अत्याचार को रोकना होगा हमें महिलाओं के प्रती अच्छी सोच लानी होगी भाया जोसी ने आगे कहा कि पाकिस्तान नकारात्मक सोच के साथ पैदा हुआ मुल्क है आज अपने को बुद्वियान बताने वाले गलत कारे कर रहे हैं और उन्होंने अपने उत्पोधन में अंतमी समर्थ गुरू रामदास के विचारों को भी बताया सुल्तानपुर से नाफोटीफोर के लिए अजहर अब्बास की रिपोर सुल्तानपुर और अमेठी की सबसे पहले और सबसे तेज